Welcome to zero Se Genius Tak के आज के इस स्पेशल वीडियो quiz Test में आपसे पूछे जाएंगे gk gs के 30 इंपॉर्टेंट सवालों को। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, धुआंधार झरना किस नदी के किनारे स्थित है? आपको जवाब सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। धुआंधार झरना किस नदी के किनारे स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नर्मदा नदी। क्वेश्चन नंबर टू, कुक्का आंदोलन कहाँ शुरू हुआ था? कुक्का आंदोलन कहाँ शुरू हुआ था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पंजाब में। क्वेश्चन नंबर तीन, मुगल सम्राटों में कौन अनपढ़ था? मुगल सम्राटों में कौन अनपढ़ था? तो राइट आंसर हो जाएगा option number B, Akbar. Question number four है, भरतपुर पक्षी अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? सही आंसर हो जाएगा option number D, Rajasthan. Question number five, Munda विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? मुंडा विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? राइट आंसर हो जाएगा option number C, Birsa Munda. Question number six, परिवार नियोजन का प्रतीक के चिन्ह क्या है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लाल त्रिकोण। क्वेश्चन नंबर सेवन, मुगल काल की सरकारी भाषा क्या थी? मुगल काल की सरकारी भाषा क्या थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, फारसी। क्वेश्चन नंबर एट, स्वर्ण मंदिर बनाने के लिए किस मुगल शासक ने जमीन दिया था, ऐसा माना जाता है? सही आंसर हो जाएगा option number C, Akbar. Question number nine, glaucoma रोग का संबंध किस अंग से है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आंख से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर टेन, कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार स्वराज्य की मांग की गई? कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार स्वराज्य की मांग की गई? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कोलकाता अधिवेशन 1906 में। क्वेश्चन आगे है, विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी यानी कि कोटोपैक्सी किस देश में स्थित है? कोटोपैक्सी किस देश में स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा option number B, Ecuador. Question number बारह, विष्णु के उपासक भक्त कौन थे? विष्णु के उपासक कौन थे? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अलवार के संत। क्वेश्चन नंबर तेरह, रबर उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन है? सही आंसर हो जाएगा option number C, Kerala. Question number चौदह, वीरभूमि किसका समाधि स्थल है? वीरभूमि किसका समाधि स्थल है? राइट आंसर हो जाएगा option number C, Rajiv Gandhi की। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, खानवा की लड़ाई किस वर्ष हुआ था? खानवा की लड़ाई किस वर्ष हुआ था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में। आगे सवाल है, जिन शब्द का नामकरण किसने किया था? जिन शब्द का नामकरण किसने किया था? सही आंसर हो जाएगा option number D, W L Johanson ने। डब्ल्यू एल जोहानसन ने। क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारत का सबसे बड़ा स्टील प्लांट कहाँ स्थित है? भारत का सबसे बड़ा स्टील प्लांट कहाँ स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बोकारो में। क्वेश्चन नंबर अठारह, एयरफोर्स फ्लाइंग कॉलेज कहाँ स्थित है? एयरफोर्स फ्लाइंग कॉलेज कहाँ स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा option number B, Jodhpur. Question number उन्नीस, किसे देशबंधु के रूप में जाना जाता है? किसे देशबंधु के रूप में जाना जाता है? राइट आंसर हो जाएगा option number A, Chittaranjan Das को। क्वेश्चन नंबर बीस, चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? चिल्का झील कहाँ स्थित है? आंसर हो जाएगा option number D, Odisha. Question आगे है, चैत्रा भूमि किसका समाधि स्थल है? चैत्रा भूमि किसका समाधि स्थल है? राइट आंसर हो जाएगा option number D, doctor Bhimrao Ambedkar की। क्वेश्चन नंबर बाईस, मुखबरात किस देश की गुप्तचर संस्था है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मिस्र का। क्वेश्चन नंबर आगे, रजिया सुल्तान किसकी पुत्री थी?
रजिया सुल्तान किसकी पुत्री थी? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इल्तुतमिश की। क्वेश्चन नंबर चौबीस, किसान घाट का संबंध किस राजनेता से है? किसान घाट का संबंध किस राजनेता से है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number A Chaudhary Charan Singh. Question number पच्चीस, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर द्वितीय को कैद कर कहाँ भेजा गया? वहीं पे इनका मौत हो गया था। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी रायगुन में भेजा गया था। क्वेश्चन आगे है, प्रसुप्त ज्वालामुखी फ्यूजियामा कहाँ स्थित है? प्रसुप्त ज्वालामुखी फ्यूजियामा कहाँ स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जापान में स्थित है। आगे सवाल है, भोजन का पाचन कहाँ से शुरू होता है? भोजन का पाचन कहाँ से शुरू होता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मुंह से। क्वेश्चन आगे है, जोजिला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? जोजिला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर होगा option number B Jammu Kashmir. Question आगे है, चक्र किसका प्रतीक माना जाता है? चक्र किसका प्रतीक माना जाता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी प्रगति का। क्वेश्चन आगे है, आईएसआई किस देश के गुप्तचर संस्था है? आईएसआई किस देश के गुप्तचर संस्था है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पाकिस्तान। तो आपके लिए एक सवाल है, रॉ किस देश के गुप्तचर संस्था है? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, वहां पे लिखना है क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। तो मिलता हूं फिर अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।